नमस्कार दोस्तों दोस्तों बहुत सारे लोगों के मेरे पास फ़ोन कॉल आ रहे थे और वो मुझसे पूछ रहे थे कि सर शेक के बाद हमें दो गिलास पानी या तीन गिलास पानी लेना ज़रूरी होता है क्या? जैसे हम शेक पीते हैं, शेक के बाद हमें पानी ज़रूरी है क्या कंपलसरी? और वो ये भी बोलते हैं कि सर शेक के लगभग तीन घंटे या चार घंटे हमारे जो कोचेज़ हैं उन्होंने बताया है कि उसके बाद हमें कुछ भी नहीं खाना होता है। तो दोस्तों क्या ये सच में हमें करना ज़रूरी है या नहीं? तो दोस्तों ये इस वीडियो में मैं पूरा क्लियर करूंगा। उससे पहले दोस्तों यदि मेरा वीडियो आपको हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें दोस्तों, और Comment में यदि आपकी कोई भी दिक्कत है तो आप मुझे Comment में लिख के बताएं, मैं ज़रूर आपका उसका रिप्लाई दूंगा। और रिप्लाई नहीं भी दे पाया तो दोस्तों मैं उस पर वीडियोज़ ही बना दूंगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आते हैं दोस्तों, लेकिन कमेंट्स का रिप्लाई मैं इसलिए नहीं दे पाता क्योंकि हर इंसान की सिचुएशन अलग-अलग होती है। तो इसलिए मैं डिस्क्रिप्शन में मेरा फ़ोन नंबर देता हूँ जहाँ आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं और फिर जो आपकी कंडीशन है उसके अकॉर्डिंग मैं गाइड कर सकूँ। अब बहुत सारे लोग Comment भी करते हैं, लेकिन मैं उनको कुछ ऐसे Comment होते हैं दोस्तों कि मैं एकदम से आपको बता नहीं पाता, क्योंकि हर इंसान का अलग-अलग हमें डाइट प्लान बनाना होता है, हर इंसान को हमें अलग-अलग चीज़ें देनी होती है, उनकी क्या कंडीशन है उसके अकॉर्डिंग। तो इसलिए दोस्तों मैं मेरी जो अधिकतर कोशिश होती है वो होती है वीडियोस के थ्रू आपके, और क्यू एन ए सेशन भी अब मैं हमने करा है स्टार्ट, जिस पे मैं वीडियोस लाऊंगा। तो आप Comment ज़्यादा से ज़्यादा कर दे दोस्तों, उसका सोल्यूशन आपको मिलेगा, चाहे आप थोड़ा लेट मिले लेकिन मिलेगा। साथ ही डिस्क्रिप्शन मेरा फ़ोन नंबर मैं इसलिए देता हूँ कि आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं पर्सनली, और फिर मैं जो भी आपके डाउट्स है उसको दूर कर दूँ। तो दोस्तों आप आप कॉल कर सकते हैं बेझिझक, आप बिल्कुल करिए और मैं उसका रिप्लाई भी देता हूँ दोस्तों। अब दोस्तों मैं बता दूं कि शेक के बाद पानी लेना ज़रूरी है या नहीं हर्बल लाइफ के प्रोडक्ट। जैसे मान लीजिए आप एफ्रेश ले रहे हैं वेट लॉस के लिए या वेट गेन के लिए भी ले रहे हैं, शेक ले रहे हैं दोस्तों। अब वेट गेन के लिए दोस्तों हम एफ्रेश सिर्फ एक टाइम ही देते हैं और बाकी वेट लॉस के लिए हम तीन बार देते हैं दोस्तों। तो आप यदि वेट लॉस के लिए ले रहे हैं एफ्रेश, तो आपको एफ्रेश लेनी है, एक शेक फार्मूला वन शेक लेना है, प्रोटीन लेना है, ये आपका बेसिक है, और फिर आप सेलुलोस और ये चीज़ें ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको जब बेसिक आप शेक बना रहे हैं तो पहले तो शेक का जो तरीका है वो है 300 सौ एम एल पानी लेना है आपको। उसके अंदर दोस्तों कोई तीन स्पून भी डालता है फार्मूला वन की, कोई दो भी डालता है, कोई प्रोटीन की एक भी डालता है तो डेढ़ भी डालता है। तो वो आपकी कंडीशन के अकॉर्डिंग आप डिसाइड कर लें, उसके अकॉर्डिंग आप जिस हिसाब से भी लेते हैं आप शेक लीजिए, ठीक है दोस्तों। अब शेक ले लिया मान लियो आपने ब्रेकफास्ट। अब बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर हमें बताया गया है कि इसके ऊपर तीन गिलास चार गिलास पानी पीना है या दो गिलास पानी पीना है, तो वो कंपलसरी है क्या?
तो दोस्तों मैं बता दूँ कि आप जब शेक लेते हैं दोस्तों, उसके बाद पानी आप उसको जैसे मान लीजिए मिक्सी या शेकर में बनाया है, ठीक है, आपने 300 सौ पानी में आपने वो बनाकर पी लिया। अब जो उसमें रह जाता है दोस्तों, उसमें पानी डालकर उसको हिलाकर अच्छे से फिर पी लीजिए, ठीक है। और दोस्तों ऐसा कंपलसरी नहीं है कि आपको लगभग तीन गिलास, चार गिलास लेने, क्योंकि बहुत सारे लोगों की ये भी आ रहा था कि सर हम लेते हैं लेकिन हमें वॉमिटिंग होने लग जाता है, क्योंकि उनको बताया गया कि आपको इसके बाद चार गिलास लेने ही है। तो दोस्तों वो ज़्यादा पानी लेने की कोशिश करते हैं, उससे उनको वॉमिटिंग जैसा हो जाता है। तो ऐसा कंपलसरी नहीं है दोस्तों कि आप इतना ज़्यादा पानी लें दोस्तों, आप जितना ले सके उतना ले सकते हैं। और चाहे तो दोस्तों 300 सौ लिया आपने, वो 300 सौ शेक लेके और जो भी आपके शेकर में या मिक्सी में रह गया उसमें थोड़ा पानी डाल के हिला के आपने पी लिया, इतना भी सफिशिएंट है दोस्तों। ऐसा नहीं है कि आपको कंपलसरी बहुत ज़्यादा पानी उसके बाद लेना होता है क्या। सेकेंड डाउट ये आता है कि बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि सर हमें शेक के ती, तीन चार घंटे हमें कुछ भी नहीं खाना, उन्होंने कहा है कि आपको बिल्कुल कुछ नहीं खाना। तो दोस्तों ये भी कंपलसरी नहीं है दोस्तों। यदि आपको भूख लग रही है तीन घंटे के बाद या दो घंटे के बाद भूख ले लग रही है तो आप हल्का नॉर्मल कुछ ले भी सकते हैं दोस्तों। ऐसा नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा भूख आपकी शांति नहीं हुई है और बहुत ज़्यादा भूख लग रही है आपको, तो आप बिल्कुल मतलब वैसे रह रहे हैं दोस्तों। यदि हमें भूखे रहेंगे आप और भूख लग रही है तो दोस्तों हमें एसिडिटी बनने के चांसेस रहेंगे। तो दोस्तों आप कभी भूखा नहीं रहें, आपको यदि भूख लग रही है तो आप कुछ खा लें। लेकिन दोस्तों आप क्या करें, यदि रेगुलर ही आपको भूख लगती है तो आप फिर तरीका बदलें। जैसे शेक आप दो स्पून ले रहे थे तो उसको तीन स्पून कर दीजिए, प्रोटीन एक ले रहे थे तो उसको डेढ़ कर दीजिए दोस्तों, या फिर आप एक्टिवेटेड फाइबर कॉम्प्लेक्स मिला सकते हैं या एक्टिवेटेड फाइबर टैबलेट ले सकते हैं। तो इससे क्या है, थोड़ी भूख शांत होगी दोस्तों। तो तरीका बदलिए लेकिन भूखे नहीं रहना दोस्तों। डाइटिंग पे रहते हैं यदि आप आप शेक ले रहे हैं और बहुत ज़्यादा फिर भी भूख लग रही है आपको, तो आपको भूखा नहीं रहना। यदि भूखे रहेंगे दोस्तों तो फिर अदर आपको प्रॉब्लम आ सकती है, जैसे एसिडिटी बन सकती है और और भी बहुत दिक्कत आती है दोस्तों भूखे रहने से। तो वो भूखा आपको रहना नहीं है, उसका तरीका बदलना है। और यदि आप स्टार्टिंग में मान लीजिए आपको स्टार्टिंग ही करा और आपको धीरे धीरे हैबिट होती है कोई भी चीज़ की दोस्तों, तो आप थोड़ा बहुत हल्का फुल्का आप ले भी सकते हैं, खा आप कुछ खा सकते हैं, जैसे सैलेड हो गया, फ्रूट हो गया, ये चीज़ें आप खा भी सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप कंपलसरी चार पाँच घंटे तक भूखे ही रहो दोस्तों। नेक्स्ट डाउट आता है दोस्तों कि जो शेक होता है और ये सारी चीज़ें आती है, तो हमें जैसे बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर हमें ना बताया गया है कि दिन भर में आठ से दस लीटर पानी पीना ही है, कंपलसरी है, और हम पीते ही रहते हैं पूरे दिन भर, हमें मतलब कंपलसरी है तो हमको पीना ही है क्या? तो दोस्तों मैं बता दूं कि ये भी कंपलसरी नहीं है।
आप लिमिट से ज़्यादा पियेंगे, लिमिट से ज़्यादा चीज़ कोई भी ठीक नहीं रहती। यदि आपकी कैपेसिटी कम है पानी पीने की, कुछ लोग हैं बहुत ज़्यादा पी जाते हैं दोस्तों और कुछ लोग हैं वो कम पी पाते हैं, तो आप उसके भरोसे न रहें, क्योंकि दोस्तों फिर आप ज़्यादा पानी लेंगे, पानी पियेंगे तो वो भी आपको नुकसान कर सकता है, वोमिटिंग हो सकती है और अदर नुकसान हो सकते हैं। तो आप पानी की भी सही क्वांटिटी लें, इतना भी कम नहीं लें दोस्तों, कम से कम आप ये है कि कम से कम तीन से पाँच लीटर तो आप लें ही सही, क्योंकि अब थोड़ी गर्मियाँ भी है तो आप इतना पानी तो लें और एक्स्ट्रा ले सके तो और भी अच्छा है, क्योंकि पानी यदि हमें शरीर को ज़रूरत पड़ रही है और हम ले रहे हैं अच्छी मात्रा में तो उल्टा उसके बेनिफिट्स भी होते हैं दोस्तों। यदि आपकी अच्छी मात्रा में आप लेते हैं जितना आपको ज़रूरत है, तो उससे क्या है दोस्तों, आपकी स्किन ग्लो होती है और जो हम खाते पीते हैं जो अच्छे से पच जाता है, डाइजेस्ट हो जाता है, उससे क्या है आपका वेट लॉस होना बहुत सही तरीके से होता है। फिर हम अफ्रेश लेते हैं तो अफ्रेश जैसे वर्क करती है और फिर आप पानी पीते जाते हैं तो जो भी ज़िद्दी चर्बी है उसको घटाने में उसका बहुत अच्छा रोल रहता है दोस्तों। तो आप पानी की मात्रा अच्छी रखें और गुनगुना पानी हो सके दोस्तों तो वो ज़रूर पिए। और सुबह उठते ही तो आप दो गिलास गुनगुना पानी ज़रूर पिए दोस्तों। वो सुबह का जो आप गुनगुना पानी पियेंगे वो आपके वेट लॉस के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है दोस्तों उस चीज़ का। तो ये चीज़ आप लें, आपको रिजल्ट एक दिन में नहीं दिखेंगे, लेकिन आप कंटिन्यू जब इस चीज़ को लेंगे तो दोस्तों आपको रिजल्ट देंगे, आपकी स्किन पर ग्लो आएगा, आपके मतलब दोस्तों आपको मतलब बहुत अच्छा फील होगा, आपके वेट लॉस भी फास्ट तरीके से होगा। और जो लोग बहुत कम पानी पीते हैं दोस्तों तो उनको बहुत सारी तकलीफ भी हो सकती है, जैसे कॉन्स्टिपेशन की दिक्कत आती है और स्किन से ग्लो भी कम हो जाता है दोस्तों, और उनको वेट लॉस करने में भी प्रॉपर रिजल्ट्स नहीं मिल पाते। तो आप पानी की मात्रा ज़रूर रखें दोस्तों। और ऐसा भी नहीं कि आप बहुत ज़्यादा लेते रहें पूरे दिन भर में, जो नॉर्मल है वो वाटर लीजिए दोस्तों। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि पानी को मतलब बहुत दूर रखते हैं अपने पास से, तो उनको ध्यान ही नहीं आता कि हमें पानी पीना है। तो एक पानी की बोतल आप पास में ज़रूर रखें दोस्तों, और जब भी टाइम मिले पी लिया करें दोस्तों। यदि पास में रहता है तो हमें ऑटोमेटिक पीने की इच्छा हो जाती है और हम प्रॉपर तरीके से उसको पी भी पाते हैं दोस्तों। तो आई होप दोस्तों आपका डाउट दूर हुआ होगा। यदि आपके और भी डाउट्स है तो आप Comment ज़्यादा से ज़्यादा करें दोस्तों, और एक बार प्लेलिस्ट में जाकर आप विजिट करें, मैंने बहुत सारे वीडियोस बना के और बहुत सारे लोगों की उसकी हेल्प भी होती है। आप Comment में यदि आपकी कोई हेल्प हुई, आपकी वेट लॉस हुआ, या आपने कभी वेट लॉस किया है दोस्तों, कितने केजी किया है, तो अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करा करें Comment में दोस्तों, क्योंकि उसको बहुत लोग देखते हैं और उनको उस चीज़ से हेल्प भी मिलती है। तो आप Comment ज़्यादा से ज़्यादा करें और मोटिवेशन के लिए दोस्तों वीडियो को लाइक कर दे। इस वीडियो का एम हमने रखा है सिर्फ सौ लाइक दोस्तों, तो हमारे पच्चीस हज़ार सब्सक्राइबर हैं तो सौ लाइक तो बन नहीं सक बन सकते हैं। और आपका एक्सपीरियंस शेयर करें दोस्तों। साथ ही डिस्क्रिप्शन में मेरा एक New Channel है जिस पे मैं मोटिवेशनल स्टोरियाँ लाने वाला हूँ उन लोगों की जिन्होंने अपना वेट लॉस किया है दोस्तों। तो वो अपनी स्टोरी शेयर करेंगे, अपना डाइट प्लान शेयर करेंगे, अपनी एक्सरसाइज शेयर करेंगे और उन्होंने क्या क्या प्रोडक्ट यूज़ करे वो भी शेयर करेंगे। तो उस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दे दोस्तों। जैसे ही हज़ार सब्सक्राइबर उस पर हो जाते हैं तो हम स्टोरियाँ लाने वाले हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों की स्टोरियाँ हैं जो वो शेयर करना चाहते हैं। तो दोस्तों आई होप आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर भी करें अपने मिलने वाले अपने ग्रुप्स में दोस्तों, जिससे लोगों की हेल्प भी हो सके। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।